हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रीतम और आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल नई मिठाई की रेसिपी। इस मिठाई को बनाने के लिए मावा, चाशनी, घी, दूध, पनीर किसी भी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करेंगे। और तो और आज मैं इसे बिना गैस जलाए बनाना बताऊंगी। बहुत ही सिंपल मिठाई है पर टेस्टी इतनी है कि जो भी खाएंगे आपसे ज़रूर पूछेंगे कि आपने इसे कैसे बनाया। तो इस आसान सी रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। और दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इस मिठाई को बनाने के लिए हम सबसे पहले एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें एक चौथाई कप चीनी डालेंगे। अगर टेबल स्पून में बोले तो ये चार से पाँच टेबल स्पून चीनी है। अब इसमें फ्लेवर के लिए दो इलायची डालेंगे और इसे बहुत ही बढ़िया पीस लेंगे। और यहाँ मैंने चीनी को पीस कर इसका पाउडर बना लिया है। अब एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और इसमें ये दूध की मलाई डालेंगे। ये वही मलाई है जो दूध के ऊपर जम जाती है। ये इस खाने वाले चम्मच से चार से पाँच चम्मच मलाई है। कप में लगभग ये एक चौथाई कप है। अब बाउल पर एक स्ट्रेनर रखेंगे और ये जो हमने चीनी पीस कर रखा है इसे छान लेंगे, ताकि चीनी पीसने के बाद अगर इसमें कोई क्रिस्टल रह गया होगा तो वो निकल जाएगा। अब ये जो छानने के बाद इलायची के छिलके और चीनी के क्रिस्टल बच गए हैं, इन्हें हम हटा देंगे। और अब चीनी और मलाई को स्पून की मदद से बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे। अब यहाँ आप चीनी की जगह वो धागे वाली जो मिश्री होती है आप वो भी ले सकते हैं। अब आप देखेंगे कि जैसे जैसे चीनी और मलाई को मिक्स करते जाएंगे ये बिल्कुल स्मूथ और क्रीमी बन जाएगा। अब अगर आपके पास मलाई ना हो तो आप इसकी जगह पर दूध भी ले सकते हैं या फिर आधा मलाई और आधा दूध भी मिक्स करके ले सकते हैं। तो बस चीनी और मलाई को मिक्स करने के बाद जब मिक्सचर इस तरह का हो जाएगा तब हम इसे साइड में रखेंगे। और फिर से वही मिक्सी का जार लेंगे और इसमें एक कप रोस्टेड मूंगफली डालेंगे। अगर आपके पास रोस्टेड मूंगफली नहीं है तो आप कच्ची वाली मूंगफली छः से सात मिनट ड्राई रोस्ट करके उसका छिलका उतार कर और फिर उससे मिठाई बना सकते हैं। अब इसे हम पल्स पर पीस लेंगे। और यहाँ मैंने इसे पीस लिया है और ये इस तरह का पीसकर तैयार हुआ है। अब फिर से वही बाउल लेंगे और इसमें पिसा हुआ मूंगफली डालेंगे और इसे स्पून की मदद से ही मिक्स करेंगे। अब एक सबसे ज़रूरी बात, मूंगफली को पीसते समय मिक्सी को पल्स पर चलाएंगे, मतलब कि दस सेकंड के लिए चलाएंगे और फिर रुकेंगे, फिर से दस सेकंड के लिए मिक्सी चलाएंगे और फिर रुकेंगे। इस तरह से करते हुए तीन से चार बार करके हम मूंगफली को पीसेंगे। नहीं तो अगर मिक्सी को लगातार चलाकर मूंगफली को पीसेंगे तो इससे ऑयल रिलीज़ हो जाएगा और ये बिल्कुल गीला गीला हो जाएगा और इसका पेस्ट बन जाएगा। अब इसमें मावे वाला टेस्ट के लिए आधा कप मिल्क पाउडर डालेंगे और इसे फिर से स्पून की ही मदद से मिक्स करेंगे। और जब आप इसे इस तरह से मिक्स करेंगे तो ये मिक्सचर अपने आप ही इकट्ठा होने लगेगा और डो जैसा बनने लगेगा।
पर अगर इस स्टेज पर आपका मिक्सचर गीला लगे तो एक से दो टेबलस्पून milk powder और ऐड कर लें, या फिर मिक्सचर अगर सूखा लगे तो एक से दो टेबलस्पून मिल्क डालकर कंसिस्टेंसी सेट कर लें। और जब ये इस तरह का इकट्ठा हो जाएगा तब हम इसे सेट करेंगे। तो इसे सेट करने के लिए मैंने यहाँ एक कंटेनर लिया है। इसे पहले घी या तेल से ग्रीस कर लेंगे और फिर इस पर बटर पेपर डालकर इसे भी हल्का सा ग्रीस कर लेंगे। अब आप चाहें तो बिना बटर पेपर के सिर्फ कंटेनर को ग्रीस करके भी मिठाई सेट कर सकते हैं। अब इस पर ये मिठाई का मिक्सचर रखेंगे और इसे हाथों से पहले फ्लैट कर लेंगे। ये बहुत ही आसानी से स्प्रेड हो जाता है और इसे सेट करने में आपको कोई भी परेशानी नहीं आएगी। उसके बाद किसी भी स्पैचुला या चम्मच की मदद से ऊपर से चिकना कर लेंगे। और ये देखिए, मैंने इसे बहुत ही अच्छे से स्मूथ कर लिया है। अब हम इसे साइड में रखेंगे। अब क्योंकि हम इस मिठाई को दो लेयर्स में बना रहे हैं तो जब तक हम दूसरी लेयर तैयार करेंगे ये थोड़ा सेट हो जाएगा। तो अब इसकी दूसरी लेयर बनाने के लिए मैंने यहाँ एक पैकेट bourbon biscuit लिया है। ये वज़न में लगभग एक सौ तीस ग्राम biscuit है। अब क्या करेंगे कि फिर से वही जार लेंगे और इसमें सारे biscuit को तोड़कर डालेंगे। यकीन मानिए दोस्तों, ये मिठाई इतनी टेस्टी बनती है कि कोई भी यकीन नहीं करेगा कि आपने इसे biscuit से बनाया है। अब इसे पीसकर इसका फाइन पाउडर बना लेंगे। और यहाँ मैंने इसे बहुत ही अच्छे से पीसकर तैयार कर लिया है। तो अब फिर से वही मिक्सिंग बाउल लेंगे और biscuit के पाउडर को भी अच्छे से छान लेंगे ताकि इसमें कोई भी biscuit के टुकड़े रह भी गए होंगे तो वो निकल जाएंगे और हमें बिल्कुल biscuit का फाइन सा पाउडर मिल जाएगा। और यहाँ मैंने इसे अच्छे से छान लिया है। अब इसमें हम फ्लेवर के लिए एक चौथाई कप नारियल का बुरादा डालेंगे। उसके बाद इसमें एक टेबलस्पून बादाम के फ्लेक्स, एक टेबलस्पून काजू के फ्लेक्स और हाफ टेबलस्पून पिस्ता के फ्लेक्स डालेंगे और अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब यहाँ आपको ड्राई फ्रूट्स में जो भी पसंद हो आप वो डाल सकते हैं या फिर आपको जो ना पसंद हो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें दो से तीन टेबलस्पून वही मलाई वाला दूध डालकर इसे हल्के हाथों से मिक्स करेंगे और इसे मिक्स करते हुए इकट्ठा करेंगे और सॉफ्ट डो जैसा बना लेंगे। हमें इसे गूंथना बिल्कुल भी नहीं है। और ये देखिए, यहाँ मैंने डो जैसा बना लिया है। अब हम फिर वही कंटेनर लेंगे और ये जो मूंगफली के फ्लेवर वाली पहली लेयर है वो थोड़ी सेट हो गई है। तो अब हम इसके ऊपर ये दूसरी चॉकलेटी वाली लेयर पहले हाथों की मदद से दबाते हुए स्प्रेड करेंगे। अब क्योंकि हमने इसे बिल्कुल सॉफ्ट डो लगाया था इसलिए ये बहुत ही आसानी से स्प्रेड हो जाएगा। और स्प्रेड करने के बाद हम स्पैचुला या स्पून की मदद से इसे चिकना कर लेंगे। सच में दोस्तों, ये दो फ्लेवर वाली मिठाई खाने में बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल मुंह में जाते ही घुल जाने वाली बनकर तैयार हुई थी। तो अब हम इसे पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रखेंगे। और पंद्रह मिनट के बाद ये देखिए, हमारी मिठाई बहुत ही अच्छे से सेट हो गई है। तो अब हम इसे कंटेनर से निकाल लेंगे। बटर पेपर के कारण ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है। अब इसे बिल्कुल हलवाई जैसा लुक देने के लिए मैं इस पर सिल्वर वर्क लगा रही हूँ। ये लगाना बिल्कुल ऑप्शनल है।
अब सिल्वर वर्क लगाने के बाद इसके पीसेस कर लेंगे और आपको मेरे काटने से ही पता चल रहा होगा कि मिठाई कितनी सॉफ्ट बनी है। तो आज मैं इसके थोड़े लंबे पीसेस काट रही हूँ, आप अपनी पसंद के जैसे चाहें वैसे पीसेस काट सकते हैं। और ये मिठाई इतनी सॉफ्ट बनी है कि ये बहुत ही आसानी से कट हो रहा है। अब मैं आपको इसका एक पीस निकाल कर दिखाती हूँ। इसका टेक्सचर और लेयर बहुत ही अच्छा आया है। ये देखिए, इसमें कितनी अच्छी लेयर बनी है और इसका टेक्सचर भी दानेदार तैयार हुआ है। अब मैंने यहाँ थोड़े से नारियल के बुरादे में ऑरेंज फूड कलर डालकर इसे कलर कर लिया है। तो इसे हम मिठाई पर थोड़ा थोड़ा लगाएंगे ताकि ये दिखने में और भी खूबसूरत लगे। उसके बाद इसे पिस्ता के फ्लेक्स से गार्निश करेंगे। गार्निशिंग और मिठाई की डेकोरेशन आप अपनी क्रिएटिविटी के अनुसार किसी भी तरह से कर सकते हैं। और ये देखिए, तैयार है हमारा बहुत ही टेस्टी और दानेदार दो लेयर और दो फ्लेवर की मिठाई। दोस्तों, ये मिठाई जितनी देखने में अच्छी लग रही है उससे कहीं ज़्यादा खाने में अच्छी लग रही थी। तो आप इसे किसी भी ओकेज़न या त्यौहार या फिर अचानक घर पर मेहमान आ जाएं तो आप बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। और आपने तो देखा ही, इसे बनाने में ज़रा भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है और तो और बिगड़ने का भी कोई चांस नहीं है। तो इस आसान सी मिठाई को एक बार ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में ऐसी ही नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।